दोस्तो दिवाली की सुरुवाद धन 13 के परव से ही हो जाती है। कहते हैं धन 13 के दिन भगवान धनवंतरी की पूजा करने का विशेश महतव होता है। साथ ही धन को प्राप्त करने के इच्छुग लोग धन के देवता कुवेर और माता लक्ष्मी की पूजा भी अवश्य करते हैं। मानता है कि इस दिन समुद्रमंथन के दोरान भगवान धनवंतरी हाथ में एक लोटा लेकर प्रकट हुए थी। कार्तिक मास के क्रिशन पक्ष की तरियोदसी के दिन धनतेरस मनाई जाती है। धनवंतरी के जनम के इस जनमोत्सव के पावन परव यानि कि धनतेरस के मौके पर लोग सोना, चांदी, बरतन और अन्य प्रकार के विबिन आबूशन आदी खरीदते हैं। कहते हैं कि इस दिन जो कुछ भी खरीदा जाता है वे दोगना हो जाता है। के उपर और आपके घर परिवार के उपर सदेव बना रहेगा। आज कि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जाडू के नीचे रख दे एक छोटी सी चीज, माता लक्ष्मी खोद आएंगे आपके घर। दोस्तो धन्तेरस के इस पावन अवसर को माता लक्ष्मी को अपने घर बुलाने का बहुती अच्छा मौका है। इसे अपने हाथ से नजाने दें और माता लक्ष्मी से स्ने रखने वाले व्यक्ति एक बार कमेंट बॉक्स में जै मा लक्ष्मी अवसरिक दें और इस उपाय को पूरे ध्यान पुरवक सुनें। दोज्तो जाडू को साक्षात मा लक्षमी का ही रूप कहा जाता है और जाडू के प्रयोग को आपके भागे से जोड़ कर देखा जाता है। आम तोर पर सभी के घरों में जाडू पाई जाती है। जिस प्रकार से घर में आने वाली गंदगी को आम तोर पर घर में जाडू लगाकर घर से बाहर कर दिया जाता है। वहीं पर अगर आप कुछ खास उपाए करते हैं, कुछ खास बातों का ध्यान रखते हैं और कुछ नियमों का पालन करते हैं तो आप अपने जीवन में आने वाली, निर्धनता, गरीबी और दर्दरता को भी इस जाडू के माध्यम से अपने जीवन से बाहर कर सकते हैं। माना जाता है कि जाडू के कुछ खास और छोटे छोटे उपाय कर लेने से ही आपके घर में और आपके जीवन में कभी भी सुक और एश्वरे की कमी नहीं रहती है। उस घर में सदाही लक्षमी वास करती है और घर के सभी वास्त दोस मिट करके घर में हमेशा खुशी भरा सकारत्मक वातावरण बना रहता है। दोस्तों वैसे तो जाडू लगाने के धेरो नियम होते हैं। अगर आप उन सभी का पालन करते हैं तो आपको मातालक्षमी की किरपा तो मिलती ही है। लेकिन किसी भी कारण से अगर आप उन सभी नियमों का पालन नहीं भी कर पाते हैं, तो कौई बात नहीं। आज के इस वीडियो में हम आपको जाडू के नीचे एक ऐसी क्या खास चीज है, जिसे रखने से माता लक्षमी की किरपा आपके उपर बरसने लगेगी, उसके बारे में बात करने वाले हैं, वे कौन सी चीज है या वे कौन सी वस्तू है, जिसे अगर आप अपने घर में रात है, वे कौन सी चोटी-चोटी चीजे हैं, जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए, वे कौन सी नियम हैं, जिनने हमें अपना लेना चाहिए, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें, और कमेंट बोक्स में जै माता दी, जै मालक्षमी, एक बार अवस्य ऐसा कमेंट कर दें, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर करें, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए हर रोज लेकर आते रहते हैं, ऐसे ही जवर्दस वीडियो, जिनसे आप अपने जीवन को सुख में बना सकते हैं, और जी सकते हैं एक सुख में जीवन, तो दोस्तों चलिए कौन सी चीजे हैं, जो आपको अपने ज्यादू के नीचे रखनी चाहिए, दोस्तों जैसा कि हमने आपको पहले बताया था, कि ज्यादू को माता लक्ष्मी का ही प्रतीक माना जाता है, माता लक्ष्मी स्वाक्षात रूप से ज्यादू में निवास करती हैं, इसलिए आप आपको अपने घर में जाडू को विशेश रूप से ध्यान पूर्वक रखना चाहिए, साब स्वच्छ जगा पर रखना चाहिए, कभी भी घड़ी जाडू को अपने घर में नहीं रखना चाहिए, और ऐसी जगा पर भी नहीं रखना चाहिए, जहां जाडू के उपर पैर प पर जैसे होली, दिवाली, एकादसी, शुकरवार, वीरवार, ऐसे कुछ खास सायोग होते हैं, ग्रैन बगरा, या पर पूर्णमा, अमावश्या, इन पर आपको दान करना चाहिए. दान करने के लिए क्या करें, कि आप अपने घर में से कोई भी नई जाडू को ले करके, ब्रह्म मुरत में मंदिर के शीडियों पर रखे छोड़ कर आ जाएं, ये दान गुप्त होना चाहिए, इसके बारे में किसी को पता ना चले, इस परकार से आप इसका दान करें, पुरा करने लगती है, अगर आप पुरानी जाडू जो टूट टूट के गिरने लगी है, ज्यादा पुरानी हो गई है, अगर आप उसका इस्तमाल फिर भी करते रहते हैं, तो इससे आपके घर में वास्त दोस्तपन हो जाते हैं, साथ ही नकारतमक उरजाओं का प्रवा बढ़ने रगता है, साथ यह आपने देखा होगा, पुराने जमाने के लोग बताते हैं, कि पहले मंदरों में सफाई करते थे, अपने घर की जाडू से इस्तवाल करके, मंदरों सफाई करते थे, आज भी कुछ लोग करते हैं, तो आप देखेंगे उनके घर में हमेसाई बरकत बनी इसलिए आप भी गुप्त दान करें जाडु का और साथी मंदिर में अवश्य दान करें और मंदिर में साफ सपाई करें और साथी अपनी जाडु को जो तूट तूट कर गिरने लगी है पुरानी हो गई है उसे आप उठा करके प्रवाइद कर दें अपने घर से निकाल दें ताकि वे आपके घर में किसी भी प्रकार का वास्तुदोस उत्पन ना करें इसके अलावा दोस्तो एक नियम आप अपने जीवन में अपना लें ताकि आपके घर में कभी भी किसी प्रकार की धन हानी बिलकुल भी ना हो वे अन्य प्रकार की समस्याई भी उत्पन ना हो जहाँ भी आप ज़्ाड़ू लगा रहे हैं ये देख लें, कि आपके कई कोई जुट तो निहीं गिरा हुआ है, जूटन आधी तो निहीं गिरी हुई है। इसके उपर सीधे तोटः से कभी भी आप ज़्ाड़ू न लगाए। क्योंकि दोस्तों आगो बताया था कि ज़ाडू को शाक्षात रूप से लक्षमी का परतीक माना जाता है, अगर आप जूटन पर सीधी ज़ाडू लगाते हैं, तो इससे माता लक्षमी क्रोधित हो जाती है, इसलिए इसके लिए आप क्या करें, उसके थोड़ा सा पानी डाल होती है, दर्जदरता नहीं होती है, उसका जीवन सुख और एस्वर से भरा ही रहता है, दोस्तों इसके अलावा कर आप चाहते हैं कि आपके घर में माताल लक्षमी परवेश करें और इस्थाई निवास करें, वह आपके घर में हमेशा के लिए इस्थिर हो जाएं, तो इस कहते हैं, जो हवा नादी को पूजा करते वक्त अपने हाथ पर हम बांगते हैं, उसे आप जाडू की हैंडल पर बांग दे। ऐसा करने से माता लक्षमी सदयव आपके घर में इस्थेर और इस्थाई वाज करने लगती है। इसके अलावा, जब भी आप अपनी घर में जाडु का इस्थामाल करें, उससे पहले आप पहली वार इस्तमाल करने से पहले एक बार जाडू को साफ पानी से ध्योग करके उसे सुखा लें और उसके बाद ही आप इसे इस इस्तमाल करें. दोस्तों आप आपको बताते हैं विशेश प्रयोग यानि कि जाडू के नीचे आपको क्या रखना है उस प्रयोग के बारे में इस प्रयोग को आप खास तोर प्रकार से आप अपना ले और इसे प्रति दिन करें आपको बहुत ही विलाब मिलेगा दोस्तों आउको करना क्या है कि आप जब रात्री को खाना वाना खा करके निरविध हो जाएं तब उसके बाद सोने से पहले आप अपने घर के मुख्ये दर्वाजे के पास यानि कि गर के अंदर से, गर के मुख्य दर्वाजे के पास जाडू को लिटा कर रख दें, ये तो आपको पता ही है, कि जाडू को कभी भी खड़ा नहीं रखते हैं, जाडू को हमेशा ही लिटा करके रखते हैं, तो आप जाडू को लिटा करके रख दें, और जाडू के नी तो आप दिन में ही ले आए और रात को आप जीरा और धनिया दोनों को ही मिला करके आप जाडू के नीचे डाल दें. धनिये के दाने 11 होने चाहिए और जीरे के दाने 4-5 हो कोई गिंती की जरूरत नहीं है. आप बस थोड़ा सा जीरा और 11 दाने सूखे धनिये के डाल दें. खास तोर पर दोस्तों आपको ये प्रियोग रात तरी को ही करना है. आप इस प्रियोग को किसी भी दिन कर सकते हैं. सौंबार से ले करके रभी बार तक आप किसी भी दिन से इस प्रियोग को सुरू करें और प्रति दिन करें. अब आपको क्या करना है कि अगले दिन सुबह उठकरके अपने घर में जब आप जाडू लगाएंगे तो आप उन जीरे और जो सूखे दनिये के दाने थे उसे भी घर के कुड़ा करकेट के साथ ही बाहर निकाल करके जाडू के साथ फेंग दें ऐसा माना जाता है कि आपके घर में जो भी नकारतमक उरजा थी दरदरता थ दन हाने होने के जो योग थे वे सभी योग इस जाडू की गंदगी के साथ आपने अपने घर से बाहर निकाल दिये और जिस घर में संपूर्ण रूप से सफाई होती है वहाँ पर माता लक्षमी का निवास होता ही है यही बात गरंथों में और शास्त्रों में लिखी गई है इसलिए दोस्तों इस उपाय को जो भी व्यक्ति करता है उसके जीवन से दर्दरता का नास हमेशा के लिए हो जाता है और माता लक्षमी के परवेश अवश्य ही होता है जो भी को यह उपाय करता है उसके घर में बरकत बढ़ती है और सुक समर्दी आती है तो दोस्तों आ जय मातादी, जय मालक्षमी, जय बजरंग बली